नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel genius academy पे। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Darbhanga के विषय में। भाई Darbhanga का जो है क्या है, गठन कब हुआ, चौहद्दी क्या है, उसका क्षेत्रफल क्या है, Pramukh Nadiya क्या है, मुख्यालय क्या है, प्रमंडल कितने हैं, अनुमंडल कितने हैं, पंचायत कितने हैं, ग्राम उसमें कितने हैं, प्रखंड कौन कौन से हैं और कितने हैं, ये सारा जैसे में मिट्टी क्या है, यहाँ का नदी क्या है, ओके। तो ये सारा कहानी आज इस वीडियो में आप लोग को मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग बिना स्किप किए एंड तक अवश्य देखिए। तो चलिए वीडियो को क्या करते हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं बिना वक्त जाया किए। दोस्तों Darbhanga, Darbhanga का जो गठन हुआ था 1875 ईस्वी में हुआ। दोस्तों कब हुआ? 1875 ईस्वी में जो है Darbhanga का गठन हुआ। अगर इसके हम चौहद्दी की बात करते हैं दोस्तों तो उत्तर में आप लोग का मधुबनी आ जाता है, उत्तर में मधुबनी आ जाता है, दक्षिण में समस्तीपुर आ जाता है, पूरब में सहरसा आ जाता है और पश्चिम में दोस्तों मुजफ्फरपुर आ जाता है। कहने का मतलब दोस्तों आप लोग का जो डायरेक्शन बनता है, यहाँ आप लोग का नॉर्थ हुआ, ऊपर में नॉर्थ होता है, नीचे में साउथ, इधर ईस्ट होता है, ठीक है, और इधर भी दोस्तों वेस्ट होता है। <clears throat> ओके ना। तो उत्तर में आप लोग का मधुबनी हो गया, दक्षिण में समस्तीपुर हो जाएगा, पूरब में हो जाएगा सहरसा और यहाँ दोस्तों पश्चिम में मुजफ्फरपुर हो जाएंगे। तो बात करते हैं दोस्तों Darbhanga की चौहद्दी आप लोग समझ ही जा चुके हैं। तो बात करते हैं दोस्तों क्षेत्रफल की। Darbhanga का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, तो आप लोग जैसा कि देख रहे हैं बाईस मतलब दो हजार दो सौ उन्नासी है। Darbhanga का जो दोस्तों क्षेत्रफल है दो हजार दो सौ उन्नासी है। ओके, तो चलिए ऊपर बढ़ते हैं, क्या कहता है दोस्तों। यहाँ के Pramukh Nadiya की बात करें तो ये आपका कमरा कमला बलान जो है प्रमुख यहाँ की नदियां हैं। अगर आइए आप लोग हम दिखाते हैं प्रशासनिक विभाजन, मतलब प्रशासनिक विभाजन में क्या-क्या आते हैं और हम लोग को जानने का क्या-क्या जरूरी है वो हम लोग बात करते हैं दोस्तों। तो प्रशासनिक विभाजन में पहला मुख्यालय की बात करते हैं। तो मुख्यालय जो है दोस्तों Darbhanga है, हमारा जो मुख्यालय है Darbhanga है। और प्रमंडल की बात करते हैं दोस्तों तो प्रमंडल भी आपका Darbhanga में ही है। अनुमंडल की बात करते हैं तो आपका अनुमंडल कितने हैं, तीन है। अनुमंडल कितने हैं दोस्तों, तीन है। पहला हो गए Darbhanga सदर, बेनीपुर और बिरौल। कितने हैं Darbhanga में? अनुमंडल की बात करते हैं तो Darbhanga में तीन अनुमंडल है, Darbhanga सदर, बेनीपुर और बिरौल है दोस्तों। अगर प्रखंड की हम लोग दोस्तों बात करते हैं तो आपके Darbhanga में कुल 18 प्रखंड हैं। कितने हैं दोस्तों? कुल 18 प्रखंड हैं। आइए डिस्कस करते हैं। बहेरी, हायाघाट, हनुमान नगर, Darbhanga, बहादुरपुर, सिद्धवारी, जाले, केवटी, टारहिड, मनीगाछी, अलीनगर, बेनीपुर, घनश्यामपुर, किरतपुर, कुशेश्वर स्थान, कुशेश्वर स्थान पूर्व, बिरौल, गौरा, बौरानी। कुल कितने प्रखंड है दोस्तों आपके? 18 प्रखंड है। वो 18 प्रखंड यहाँ पे आप लोग को मिल गए हैं। कौन कौन से हैं? बहेरी, हायाघाट, हनुमान नगर, Darbhanga, बहादुरपुर, सिद्धवाली, जाले, केवटी, तारहीड, मनीगाछी, अलीनगर, बेनीपुर, घनश्यामपुर, किरतपुर, कुशेश्वर स्थान, कुशेश्वर स्थान पूर्व, बिरौल और गोरा गौरा बोरानी। बिल्कुल सही दोस्तों। अगर हम लोग पंचायत की दोस्तों बात करते हैं तो चलिए देखिए पंचायत जो है आप लोग का तीन सौ उनतीस पंचायत हैं। Darbhanga में कुल कितने पंचायत है दोस्तों? तीन सौ उनतीस पंचायत हैं। ओके ना। चलिए और कुछ जानते हैं Darbhanga के बारे में दोस्तों। पंचायत कितने थे दोस्तों? तीन सौ उनतीस पंचायत थे आपके Darbhanga जिला में। बात करते हैं दोस्तों राज्य सौ ग्राम मतलब 1200 कितना है दोस्तों? 69। ओके, ये जो है आपका राज्य सौ ग्राम है। बात करते हैं दोस्तों अगर हम लोग देखा जाए लोक सेवा क्षेत्र के बारे में तो लोक सेवा क्षेत्र में आते हैं आप लोग का लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र और विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र। तो भाई लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र जो है आपका एक है Darbhanga, और विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र की बात करते हैं तो ये आपका दस है। Darbhanga शहरी, Darbhanga ग्रामीण, केवटी, अलीनगर, जाले, कुशेश्वर स्थान, हायाघाट, गौरा बौरान, बेनीपुर और बहादुरपुर। कितने दोस्तों विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में कितने हैं? दस हैं। तो दोस्तों चलिए भौगोलिक स्थिति के विषय में दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि कुछ भौगोलिक स्थिति है हमारे Darbhanga जिला में दोस्तों। देखिएगा अक्षांशीय विस्तार, अक्षांशीय विस्तार और दक्षांशीय विस्तार, तापमान के विषय में बात करेंगे। समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है Darbhanga की, औसत वर्षा क्या है, मिट्टी क्या है, भाषा क्या है, अदर अदर देखिएगा दोस्तों। इसकी बात करते हैं दोस्तों अक्षांशीय विस्तार। ओके, तो ये 25 डिग्री तिरपन मिनट से कितना दोस्तों, 25 डिग्री तिरपन मिनट से आप लोग का जो है 26 डिग्री 27 मिनट है। ओके ना, 25 डिग्री तिरपन मिनट से 26 डिग्री 27 डिग्री मिनट है। यहाँ देशांतर के विस्तार की बात करते हैं दोस्तों तो ये 85 डिग्री से 45 मीटर और 86 डिग्री से जो है 25 मिनट है। तापमान के विषय में बात करते हैं दोस्तों, Darbhanga के तापमान जो उच्चतम तापमान थे, हायर तापमान थे, वो 43 डिग्री सेल्सियस। ओके, और लोलेस्ट मतलब न्यूनतम तापमान जो थे, लोएस्ट तापमान जो 9 डिग्री सेल्सियस थे। ओके, ये Darbhanga के विषय में। और देखिए समुद्र तल से जो ऊंचाई की हम लोग बात करते हैं तो ये 52 मीटर है। कितने हैं दोस्तों? 52 मीटर है समुद्र तल से इसकी ऊंचाई। औसत वर्षा के विषय में बात करेंगे दोस्तों, औसत वर्षा के विषय में तो 1143 कहने का मतलब दोस्तों 1143 मिमी औसत वर्षा है इसकी। बात करते हैं दोस्तों यहाँ की मिट्टी कैसी है, यहाँ की जो मिट्टी है दोस्तों वो जलोढ़ मिट्टी है। कैसी मिट्टी है? जलोढ़ मिट्टी है। हम लोग जो यहाँ भाषा जो उपयोग करते हैं दोस्तों, Darbhanga की जो भाषा है अधिकतर मैथिली भाषा है। कौन से? मैथिली भाषा, हिंदी भाषा और उर्दू भाषा है। ओके ना दोस्तों, चलिए और कुछ जानते हैं।
देखिएगा प्रमुख उद्योग यहाँ Darbhanga में जो है प्रमुख उद्योग कौन कौन से हैं। देखिए पटसन उद्योग, कागज उद्योग, चीनी मिल, सूट कधार का उद्योग जो है, बीड़ी उद्योग इत्यादि। मतलब पटसन, कागज, चीनी जो बीड़ी उड़ी जो यहाँ प्रमुख उद्योग है। अगर Pramukh fasle की हम लोग दोस्तों बात करें, Pramukh fasle की बात करें तो धान है, गेहूं है, मकई है, पटसन है, तंबाकू है, मखान है, आम है इत्यादि है। ये है आपके Pramukh fasle. ओके, <clears throat> अगर कोई व्यक्ति Darbhanga में आते हैं और वहां पे घूमने वाले स्थान खोजते हैं तो दार्शनिक स्थान जो है दोस्तों, Darbhanga का महाराज किला है, पहली बात Darbhanga का महाराज किला है, अरियारी आकाशवाणी है एवं दूरदर्शन प्रसार केंद्र प्रमुख हैं। ओके ना, तो आप लोग इतने सारे जानकारी Darbhanga से लिए, क्या क्या लिए हैं, मुख्यालय, प्रमंडल, अनुमंडल, पंचायत, सौ ग्राम, प्रखंड और मिट्टी कैसी है, भाषा क्या है, Pramukh fasle, नदियाँ, चौहद्दी, तापमान, ये सारा जानकारी आज इस वीडियो में मैं आपको दे चुका हूँ। तो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को क्या करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें। Thank you video देखने के लिए। और आप जो भी परीक्षाओं का तैयारी करें अच्छे से करें। और एक बात दोस्तों, मेरे चैनल पे मैथ का वीडियो, reasoning का वीडियो, GK/GS का वीडियो डेली आते रहते हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.